Hello and welcome to fun learning. हम एथलेटिक्स के अंदर फील्ड इवेंट के बारे में कर रहे हैं और आज हम tripple jump के बारे में पढ़ेंगे। पिछली वीडियो में हमने लॉन्ग जंप के बारे में पढ़ा था। Tripple jump और लॉन्ग जंप एक ही पिट पर किया जाता है, इसलिए जो इसका लैंडिंग एरिया है, रनवे है, सेम ही रहता है। लैंडिंग एरिया भी इसमें जैसा कि हमने पिछली वीडियो में अच्छे से किया था, नौ मीटर होता है और इसकी विड्थ होती है two point seven five metre से थ्री मीटर के बीच में। रनवे चालीस से पैंतालीस मीटर लंबा होता है और जो इसकी विड्थ होती है, कितना ये चौड़ा होता है, one point two two metre. ये सारी चीज़ें हमने लॉन्ग जंप में अच्छे से सारी मेजरमेंट की है, तो इसमें ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगी। Tripple jump के अंदर अलग क्या होता है, डिफरेंट क्या होता है, इसमें जो टेक ऑफ बोर्ड लगाया जाता है उसका डिस्टेंस वीमेन और मैन के लिए अलग अलग से होता है। देखिए, वीमेन के लिए 11 मीटर के दूरी पर टेक ऑफ बोर्ड लगाया जाता है और मेंस के लिए ये 13 मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। जबकि लॉन्ग जंप में हमने पढ़ा था जो टेक ऑफ बोर्ड होता है उसका डिस्टेंस होता है एक मीटर से तीन मीटर के बीच में, लेकिन tripple jump में टेक ऑफ बोर्ड ज़्यादा दूरी पर लगाया जाता है क्योंकि इसमें टेक ऑफ के बाद हॉप, स्टेप एंड जंप होता है, सीधे ही जंप नहीं किया जाता है। ये हम आगे पढ़ेंगे अभी इसमें। बाकी इसमें take off board, plasticine indicator board, इन सब के बारे में मैंने लॉन्ग जंप में बहुत अच्छे से बताया हुआ है। इसमें भी सेम वैसा ही रहता है। इस वीडियो को देखने से पहले आप लॉन्ग जंप वाली वीडियो देखिए, तब जाके आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ जाएगी। और वो वीडियो आपको मिल जाएगी चैनल की प्लेलिस्ट में भी और आई बटन पे भी मैं उसका लिंक आपको दे दूंगी। Tripple jump में हम इसके fundamental skill के बारे में देखते हैं। अब tripple jump के अंदर भी सबसे पहले अपना स्ट्रॉन्ग फुट हमें चेक करना है। भी हमने सेम ही करना है कि हमने स्ट्रॉन्ग फुट अपना फाइंड कर लिया तो हमने चेक मार्क लगाने हैं रनवे के ऊपर। अब और चेक मार्क भी आप अपने हिसाब से रनिंग करके लगा सकते हैं, आगे या पीछे वो लग सकते हैं। बस ये ध्यान रखिए कि आपका टेक ऑफ बोर्ड पे स्ट्रॉन्ग फुट आए ताकि आप एक अच्छा जंप कर सको, अच्छा हॉप कर सको। और ये सब चीज़ें चेक करने के बाद अब सबसे पहले है अप्रोच रन। अप्रोच रन में भी इसमें लॉन्ग जंप की तरह ही आपको एक रनवे पे अच्छा रन करते हुए आना है, एक अपनी मैक्सिमम स्पीड को गेन करना है, कंट्रोलिंग स्पीड में आना है। उसके बाद है टेक ऑफ, फिर हॉप, स्टेप एंड जंप। तरह से आप इस इमेज में देख सकते हैं हॉप, स्टेप एंड जंप। इसमें इस तरीके से देखिए खिलाड़ी टेक ऑफ बोर्ड से यहाँ पर एक टांग पर उछलेगा, यानी कि हॉप करेगा। ये पाँव से अगर वो यहाँ से उछला है तो आगे उसका यही पाँव यहाँ पर पड़ना चाहिए, तो ये हो गया हॉप। तो उसके बाद फिर अगले पाँव से वो यहाँ एक स्टेप ले लेगा और उसके बाद जंप कर लेगा। फिर उसके बाद है लैंडिंग।
और इसमें खिलाड़ी की जो हाथ की पोजीशन, हाथ का स्विंग है का, वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इससे हम एक अच्छा जंप करने में ये हमें हेल्प करता है। हम हम अपनी बॉडी को और आगे तक ले जा सकते हैं। इसमें आप टेक ऑफ के टाइम पे देख सकते हैं, ये वन आर्म इसकी इस तरह से पीछे की तरफ के और जैसे ही आगे ये हॉप करेगा तो ये हाथ उसका स्विंग करते हुए आगे को आ जाएगा। और जिस समय पर वो स्टेप लेता है, ठीक है, तो स्टेपिंग में उसके दोनों ही हाथ पीछे की तरफ को रहेंगे और अपनी हिप एंड चेस्ट को वो आगे की तरफ को धकेलने की कोशिश करेगा और लैंडिंग के टाइम पे वो अपनी पूरी क्षमता से अपनी बॉडी को खींच के आगे की तरफ को लैंड करने की कोशिश करेगा। फिर नेक्स्ट हम इसकी टेक्निक्स के बारे में देखते हैं। इसमें तीन तरह की टेक्निक होती है। एक इसमें होती है Flat Techniques और इसको हम पॉलिश टेक्निक भी बोलते हैं। और जो Flat Techniques में पैराबोला है, हॉप और स्टेप का वो फ्लैट होता है, यानी कि खिलाड़ी जब पहला हॉप करेगा ये थर्टी फाइव परसेंट करेगा और फिर जब स्टेप लेगा ये भी थर्टी परसेंट तक लेगा और जो जंप होगा ये थर्टी फाइव परसेंट तक रहेगा जंप। यानी कि इसमें देखिए जो हॉप एंड जंप है ये इक्वल रहेंगे, यानी और जो स्टेप है ये इसमें थोड़ा छोटा रहेगा। और Flat Techniques में जो पैराबोला बनते हैं वो थोड़े लो होते हैं, थोड़े हाइट उनकी छोटी होती है एज़ कंपेयर टू जो दूसरी टेक्निक्स होती हैं। और जो दूसरी टेक्निक होती है वो होती है Steep Techniques, इसको रशियन टेक्निक भी बोलते हैं। और इस टेक्निक का यूज़ फास्ट और जो स्टडी रनर होते हैं वो ज़्यादा ये करते हैं। और जो हॉप होता है वो thirty eight point five percent होता है और स्टेप इसमें थर्टी परसेंट और जंप इसमें thirty one point five percent. तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें सबसे ज़्यादा हॉप होता है, फिर स्टेप थोड़ा छोटा होता है, फिर जंप थोड़ा बड़ा होता है, लेकिन हॉप से थोड़ा कम होता है। हॉप और स्टेप के बीच में दो या तीन सेकंड का पॉज दे सकते हैं, लेकिन उसको एक एक्सप्लोसिव जंप के द्वारा कवर किया जाता है लास्ट में। इस तरीके से ये जंप दिया जाता है। और तीसरी जो टेक्निक है वो है Mixed और Modern Techniques. और ये टेक्निक फ्लैट और Steep Techniques के बीच में आती है, यानी उनका मिक्सचर होती है। और जिन एथलीट में अच्छा स्टेमिना होता है, अच्छी स्पीड होती है, वो इस तरह की टेक्निक का यूज़ करते हैं। इसमें जो हॉप होता है वो थर्टी सेवन परसेंट होता है, जो स्टेप इसमें थर्टी थ्री परसेंट लिया जाता है और जंप इसमें फिर से थर्टी थ्री परसेंट लिया जाता है। और इसमें जो टेक ऑफ का टाइम पर एंगल लिया जाता है वो पंद्रह से सोलह डिग्री का एंगल होता है। इसमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी में हाइट कम रहती है Steep Techniques से और ज़्यादा रहती है Flat Techniques से। इस तरीके से दोनों ही टेक्निक का ये एक मिक्सचर होता है। अब हम इसके कुछ रूल देख लेते हैं।
जैसा कि हम अभी तक इसमें पढ़ते आए हैं, इसमें हॉप स्टेप एंड जंप होता है और ये एक ऑर्डर में होना चाहिए, यानी कि पहले हॉप होगा, फिर एक स्टेप लिया जाएगा, फिर जंप होगा। ऐसा नहीं कि पहले स्टेप फिर हॉप जंप, इसमें हॉप स्टेप एंड जंप, यही इसमें सीक्वेंस रहनी चाहिए। इसमें देखिए जिस पाँव से हॉप लेते हैं उसी पाँव से लैंडिंग होनी चाहिए, यानी कि आपने इस पाँव से हॉप लिया और दूसरे पाँव से आपने स्टेप लिया और, और फिर वापस जिस पाँव से हमने हॉप लिया था उसी पाँव से आपने लैंडिंग करनी है। जंपिंग के टाइम पर अगर आपका स्लीपिंग लेग ग्राउंड को टच भी कर जाता है तो वो फॉल नहीं माना जाएगा। कि हमने लॉन्ग जंप के अंदर जितने भी रूल पढ़े थे वो सारे वैसे ही tripple jump के अंदर भी अप्लाई होंगे, सेम रूल इसमें भी लगेंगे, एक्सेप्ट एक रूल जो हमने उसमें पढ़ा था। इसमें इस तरह से यहाँ पर टेक ऑफ बोर्ड लगा रहता था और हम हमने पढ़ा था कि एक बार यहाँ से जंप करने के बाद वो फिर यहाँ ग्राउंड को, रनवे को टच नहीं कर सकता है लैंडिंग से पहले, क्योंकि इसमें हॉप स्टेप एंड जंप होता है टेक ऑफ के बाद, इसीलिए इसमें वो रूल अप्लाई नहीं होता कि सारे रूल जो लॉन्ग जंप में हमने पढ़े थे वो यहाँ भी होंगे। इसमें भी कंपटीशन शुरू होने से पहले प्रैक्टिस ट्रायल कर सकते हैं खिलाड़ी, और इसमें भी आठ खिलाड़ी से ज़्यादा अगर होते हैं तो तीन तीन ट्रायल दिए जाते हैं, अगर आठ से कम होते तो छः छः ट्रायल दिए जाते हैं और हर एक खिलाड़ी को एक मिनट का टाइम दिया जाता है अपने जंप को कंप्लीट करने के लिए। और इसमें भी खिलाड़ी जो है वो टेक ऑफ लाइन को टच नहीं कर सकता है और मेजरमेंट भी इसमें सेम है, जो नियरेस्ट पॉइंट रहेगा खिलाड़ी का टेक ऑफ पॉइंट से, वहाँ से इसकी मेजरमेंट ली जाती है वुमेन के लिए, मेंस के लिए, जहाँ भी इनका टेक ऑफ बोर्ड लगा होगा यहाँ पर टेक ऑफ लाइन से इसकी मेजरमेंट ली जाएगी। कि सारे रूल मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने लॉन्ग जंप में सारी चीज़ें अच्छे से बताई है, आप जाके उस वीडियो को पहले देखें। अभी अगर आपको कोई डाउट होता है आप मुझसे सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं, जिनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और बाकी अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे।